और इंपॉर्टेंट बात इंपॉर्टेंट बात क्या है, हमारी टीम ने क्या किया है, क्लास 11 12 के लिए एक सेपरेट चैनल क्रिएट किया है जिसका नाम है A2R Classes HS। Dear students, मैं आज इस वीडियो में Class 11 के स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो को डिस्कस करने वाला हूँ, इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन को डिस्कस करने वाला हूँ। जैसे कि इस बार आप लोगों को पता है कि इस बार जो, जो भी एडमिशन लेंगे 11 क्लास में, तो सिलेबस जो है, QuestionPattern जो है, ये सिस्टम जो है चेंज हो गया है, सिलेबस चेंज हो गया है, पैटर्न चेंज हो गया है, QuestionPattern चेंज हो गया है, MarksDistribution सब चेंज हो गया है। और एक नई बात क्या है कि इस बार जो है, इस बार से जो भी एडमिशन लेंगे 11 में, इस बार से क्या होगा, सेमेस्टर वाइज एग्जाम लिया जाएगा। जैसे कि आप लोगों को पता है, मैंने बहुत सारे वीडियोस ऑलरेडी बना दिया है इस पर कि किस तरह से होगा, सिलेबस क्या है, सिलेबस चेंज हो गया है, किस तरह से हुआ है, ओके। और सेमेस्टर वाइज हुआ है और 4 सेमेस्टर है, 11 में 2 सेमेस्टर है और 12 में 2 सेमेस्टर और 12 में 2 सेमेस्टर है। तो 11 में फर्स्ट सेमेस्टर, सेकंड सेमेस्टर और 12 में थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर, ओके। तो इस तरह से 4 सेमेस्टर में जो है एचएस आप लोग कंप्लीट कर पाएंगे, क्लियर। तो मैं यहाँ पर आज बताऊंगा Class 11 के जो 2 सेमेस्टर है, Semester 1 एंड Semester 2, तो इसके QuestionPattern बताने वाला हूँ। किस सब्जेक्ट का, इंग्लिश का, इंग्लिश जिसका सेकंड लैंग्वेज है, ओके। तो फर्स्ट लैंग्वेज भी है किसी का, लेकिन जिसका, अ, सेकंड लैंग्वेज है इंग्लिश, या फिर, अ, सेकंड लैंग्वेज इंग्लिश है और, अ, बंगाली जो है या फिर हिंदी उर्दू कुछ भी हो सकता है फर्स्ट लैंग्वेज, तो जिसका सेकंड लैंग्वेज इंग्लिश है उसका मैं यहाँ पर QuestionPattern, MarksDistribution आप लोगों को बताने वाला हूँ, ओके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इससे पहले मैंने बहुत सारे वीडियोस बना दिया है 11 से रिलेटेड, NewSyllabus से रिलेटेड। अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इंपॉर्टेंट बात, इंपॉर्टेंट बात क्या है कि हमने, हमारी टीम ने क्या किया है, Class 11 12 के लिए एक सेपरेट चैनल क्रिएट किया है जिसका नाम है A2R Classes HS। तो उसका लिंक आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लोग जाके उस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जो 11 एंड 12 में है, ओके, या फिर जो एडमिशन लेना चाहते हैं इस बार, क्लियर। तो आज की वीडियो को शुरू करते हैं कि Class 11 subject English second language के MarksDistribution, QuestionPattern बताने वाला हूँ, ओके। और कितने मार्क्स के होंगे ये भी बताने वाला हूँ। तो 11 क्लास जो है, 11 क्लास में जो है 2 सेमेस्टर होंगे, first semester and second semester. जो first semester 40 marks and second semester 40 marks, okay, total 80 marks. जैसे कि आप लोगों को पहले से पता होगा, अपने आपके फ्रेंड्स या फिर जो भी है आसपास उन लोगों ने एग्जाम दिया होगा, तो 80 मार्क्स का होता था, ओके, और 20 मार्क्स जो है प्रोजेक्ट का होता था। लेकिन इस बार जो है चेंज हो गया है, आ, 80 मार्क्स को जो है 2 सेमेस्टर में डिवाइड कर दिया गया। पहला सेमेस्टर में क्या होगा, 40 मार्क्स होगा, और सेकंड सेमेस्टर में जो है वो क्या होगा, 40 मार्क्स। तो टोटल 80 मार्क्स और 20 मार्क्स जो है प्रोजेक्ट होंगे। तो और एक चीज़ इंपॉर्टेंट बात क्या है, फर्स्ट सेमेस्टर में जो होंगे 40 एमसीक्यूज होंगे।
ये नई, बिल्कुल नई चीज़ है कि पूरे जो फर्स्ट सेमेस्टर है 11 का हो या फिर 12 का हो, तो फर्स्ट सेमेस्टर में क्या होंगे, ओनली एमसीक्यूज, 40 एमसीक्यूज। तो एक तरह से बहुत ही ये अच्छी बात भी है और बुरी बात भी है। क्यों? क्योंकि एमसीक्यूज अगर आंसर सही है तो पूरा नंबर मिलेगा, लेकिन अगर नहीं गलत हो गया तो गलत। ओके, तो इसमें मज़ा भी है और सज़ा भी है। तो जो मेहनत करेंगे उसके लिए मज़ा है, जो नहीं करेंगे, जो स्टडी नहीं करेंगे उसके लिए सज़ा है। तो यहाँ पर हम देखेंगे कितने मार्क्स का है। तो आप लोगों को क्लियर हो गया जो है सेमेस्टर वाइज किस तरह से एग्जाम होगा। Course structure class 11, class seven, class 11 जो है दो सेमेस्टर में होगा। ओके, देखिए Semester1 40 मार्क्स, मैंने अभी बताया Semester1 जो है 40 मार्क्स, Semester2 वो भी 40 मार्क्स। तो देखिए ये जो इंग्लिश है प्रोज, तो प्रोज में क्या है 10 मार्क्स होंगे। ओके, तो यहाँ पर एक चीज और दिया है कि contact, contact arts, contact art क्या है, मतलब इस चीज को पढ़ने में कितना टाइम लगेगा, मतलब, अ, सिलेबस वाइज या WBCHSE बोर्ड ने ये सजेस्ट किया है कि कितना टाइम इसमें देना पड़ेगा ताकि बच्चा जो है अच्छे मार्क्स कैरी कर पाए। तो कह रहा है कि फिफ्टीन, फिफ्टीन आवर्स इसमें टाइम लगेगा, अ, मतलब वो लोगों ने कैलकुलेट किया है कितना टाइम इसमें देना पड़ेगा 10 मार्क्स के लिए, तो 15 आवर्स देना होगा पूरे सिलेबस के लिए। तो यहाँ पर देखिए वर्ड उस तरह से हर एक में जो है कॉन्टैक्ट आवर्स दिया गया कितना टाइम लगेगा, तो आप लोग जो है अपने हिसाब से तैयारी तो करेंगे, लेकिन यहाँ पर एक दिया गया है सिलेबस के हिसाब से। तो मेन चीज़ आपको समझना है। देखिए प्रोज में कितना है, 10 मार्क्स होंगे, और ये 40 मार्क्स जो है इनमें से जो 10 मार्क्स होंगे वो होगा, आ, 10 मार्क्स जो होगा वो होगा प्रोज से होगा। ओके, उसके देखिए यूनिट 2 में देखिए, ये यूनिट 1 में है, यूनिट 2 में वर्स, मतलब यहाँ पर एक पोएम होंगे, तो पोएम में कितने मार्क्स मिलेंगे, 10 मार्क्स, तो 20 मार्क्स हो गए। तो पूरे इसमें क्या होगा, एमसीक्यूज होगा। क्या होगा, पूरे एमसीक्यूज होंगे Semester1 में। सेम 1 में क्या होगा, पूरे एमसीक्यूज होंगे, 40 एमसीक्यूज होंगे। तो इसका मतलब क्या है, 10 एमसीक्यूज, यहाँ पर भी 10 एमसीक्यूज। उसके बाद रैपिड रीडर 11 में और एक बुक दिया जाता है, तो उसमें क्या होगा, 10 मार्क्स होंगे। टेक्सचुअल ग्रामर, टेक्सचुअल ग्रामर मतलब जो भी प्रोज एंड पोएम से ग्रामर होंगे, एक्टिव वॉइस होंगे, पैसिव वॉइस हो सकता है, नेशन चेंज हो सकता है, स्प्लिटिंग सेंटेंस हो सकता है, ज्वाइनिंग सेंटेंस हो सकता है, चेंजिंग, अ, सेंटेंस हो सकता है। इस तरह से टेक्सचुअल जो ग्रामर होंगे वो भी किससे होंगे, प्रोज एंड पोएम से ही होंगे। क्लियर, इसमें क्या है, 5 मार्क्स मिलेंगे एमसीक्यू। उसके देखिए रीडिंग कंप्रीहेंशन, रीडिंग कंप्रीहेंशन मतलब क्या है, ऊपर, अ, क्या दिया हुआ रहेगा, ऊपर जो है, अ, सीन दिया हुआ रहेगा या अनसीन दिया हुआ रहेगा, उसी अनसीन से आप लोगों को क्या करना है, एमसीक्यूज का आंसर करना है। टोटल एमसीक्यूज होंगे। ओके, तो ये जो है Semester1, तो टोटल कितना होगा, टोटल होगा 40 मार्क्स। देखिए अ, 10 10 10, तो 30 30 प्लस 10 कितना होगा, 40 मार्क्स। तो 40 मार्क्स होंगे Semester 1 में, और टोटल क्या होगा, एमसीक्यूज होंगे, पूरा 40 मार्क्स क्या होगा, एमसीक्यूज होंगे। उसके बाद देखिए Semester2, ये भी 40 मार्क्स। तो अब देखिए मैंने अभी बताया कि Semester1 में क्या होंगे, ओनली एमसीक्यूज, 40 एमसीक्यूज होंगे। तो अब आप लोगों का क्वेश्चन होगा कि Semester2 में क्या होंगे, 11 के Semester2 में क्या होंगे, एमसीक्यूज होंगे या नहीं। ओके, तो ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो देखिए इसमें क्या होगा, एसएक्यू, एसएक्यूज प्लस एलएक्यू क्या होगा, ये जो फ-, इस, ये भी, इसका मतलब ये भी हो सकता है कि Class 11 का जो है, अ, ये जो फाइनल एग्जाम हो गए, सेकंड सेमेस्टर क्या है, फाइनल, फाइनल जो है सेमेस्टर है Class 11 के लिए, तो एमसीक्यूज तो हो चुके हैं Semester1 में, तो Semester2 में क्या होगा, एसएक्यूज प्लस एलएक्यू होगा। तो इसमें भी क्या होगा, इसमें भी 40 मार्क्स होंगे। क्या है, इसमें भी 40 मार्क्स होंगे, यहाँ पर लिख दिया गया है। क्लियर? तो आप लोगों को दोनों में मेहनत करना है, इसमें लॉन्ग क्वेश्चन है, उसमें क्या है, शॉर्ट है, एमसीक्यूज है। तो देखिए यूनिट 1 में प्रोज देखिए, प्रोज क्या है, 10 मार्क्स, तो इसमें एसक्यू हो सकते हैं, एसक्यू तो होगा ही, एमसीक्यू तो होगा नहीं। वर्ड्स पोएम में देखिए, इसमें भी 10 मार्क्स, सेम टू सेम क्या होगा, आ, Semester1 के जैसा, लेकिन इसमें क्या होगा, एसक्यू एंड एलक्यू होगा। उसके देखिए रैपिड रीडर में यहाँ पर कम है, ओके, यहाँ पर क्या है, रैपिड रीडर में कम है 5, उसके टेक्सचुअल ग्रामर ये भी 5, और राइटिंग, यहाँ पर राइटिंग स्किल होगा, राइटिंग मतलब राइटिंग स्किल होगा। अब राइटिंग स्किल में क्या होगा, ज़्यादातर क्या होता है 12 में रिपोर्ट राइटिंग होता है, okay, report writing, letter writing, notice writing, इस तरह से होता है। तो आप लोग मोटा-मोटा ये समझिए कि राइटिंग स्किल में जो क्या होगा, 10 मार्क्स होगा। इसका मतलब ऐसे भी हो सकता है कि तीन जो है, आ, तीन क्वेश्चन रहेगा, 3 राइटिंग स्किल रहेगा, देना होगा एक, ऐसा भी हो सकता है। तो अब ये NewSyllabus है तो किस तरह से होगा ये पहले से पता चल जाएगा। ऑफिशियल जो बोर्ड है WBCHSE बोर्ड, वो अनाउंस जल्दी कर देंगे और बहुत ही जल्दी जो है बुक्स भी लॉन्च हो गए हैं और स्कूल में डिस्ट्रीब्यूट होने वाले हैं कुछ ही दिनों में। ओके, तो देखिए अब ये क्लियर हो गया, 40 मार्क्स, 40 मार्क्स, Semester1 40 मार्क्स, Semester2 40 मार्क्स, क्लियर हो गया। Semester1 में जो है एमसीक्यूज होंगे, टोटल एमसीक्यूज 40 एमसीक्यूज, और Semester2 में क्या होंगे, एसक्यूज प्लस एलक्यू होंगे, इसमें भी 40 मार्क्स। क्लियर? तो कैसे कहां पर कितना मार्क्स रहेंगे मैंने आप लोगों को बताया। ओके, अब एक और एक चीज है, अब देखिए अब टोटल जो मार्क्स होंगे क्या है, 100 मार्क्स, 100 मार्क्स होंगे। तो 100 मार्क्स में से क्या है, 40 मार्क्स, 40 मार्क्स, 80 मार्क्स खत्म हो गए और बचा 20 मार्क्स। तो 20 मार्क्स का क्या होगा, तो 20 मार्क्स का होगा प्रोजेक्ट। क्या होगा, प्रोजेक्ट। देखिए तो प्रोजेक्ट फिर दो टाइप के हैं, प्रोजेक्ट दो टाइप के क्या है, एक्टिविटी प्लस प्रोजेक्ट या फिर असाइनमेंट बोल सकते हैं। तो क्या होगा, प्रोजेक्ट जो है दो टाइप के होगा, असाइनमेंट प्लस एक्टिविटी। कुछ करना पड़ेगा क्लास में। देखिए क्या है एक्टिविटी में, देखिए Assessment of listening and speaking, तो लिसनिंग मतलब रीडिंग पढ़ने दे सकता है या फिर क्लास में जो कुछ होगा, स्पीकिंग कोई चीज बोलने के लिए होगा, क्लास में ऑरली पूछा जा सकता है। तो ये हो गया, इसमें लिसनिंग में 5 मार्क्स और स्पीकिंग में 5 मार्क्स, तो टोटल क्या हो गया, 10 मार्क्स हो गया एक्टिविटी में। अब देखिए प्रोजेक्ट असाइनमेंट दे सकता है किसी भी टॉपिक पर, तो उसमें मिलेंगे क्या है, 10 मार्क्स। ओके, तो इसमें जो कॉन्टैक्ट आवर्स देखिए 10 है और यहाँ पर देखिए इसमें 10 मार्क्स है। तो क्लियर, तो प्रोजेक्ट में प्लस एक्टिविटी, प्रोजेक्ट या फिर कह सकते हैं देखिए प्रोजेक्ट बराबर क्या है, activity plus activity plus assignment, तो ये टोटल होंगे, अ, 20 मार्क्स। तो तब क्या होगा, 100 मार्क्स कंप्लीट होगा। तो आई होप आपके कि, किस तरह से MarksDistribution होंगे, कितने मार्क्स होंगे, फर्स्ट सेमेस्टर कितने मार्क्स का होगा, सेकंड सेमेस्टर कितने मार्क्स का होगा, कितने एमसीक्यूज होगा, कितने लॉन्ग क्वेश्चन होगा। लॉन्ग क्वेश्चन तो सेकंड सेमेस्टर होगा और जो एमसीक्यूज होगा वो फर्स्ट सेमेस्टर होगा। तो मैं सिर्फ यहाँ पर 11 का बताया, फर्स्ट Semester 1, Semester 2। क्लास 12 का भी बताऊंगा, क्योंकि क्लास 12 का इसलिए नहीं बता रहा हूँ अभी, क्योंकि अभी जो 11 में एडमिशन लेंगे इस QuestionPattern के साथ, कि यही लोग 12 में जाएंगे तभी वो सिलेबस फ्लो होगा। जो इस बार 12 में चले जाएंगे तो उन लोगों के लिए वो सिलेबस फॉलो नहीं होगा, उन लोगों के लिए वो पुराना जो सिलेबस है वही चलेगा। क्लियर? तो आई होप मैं यहाँ पर जितनी भी सारी चीज़ें आप लोगों को डिस्कस किया, डिटेल डिस्कस किया, Exam Pattern डिस्कस किया, तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा।